तो अब क्या हुआ बोलू ने कहा मेरा एक दोस्त है जो मक्खी बिना उसके नाम है बिना बिना मक्खी को बुला कर कुछ उससे जाज शला ले लूँगा वो जरूर हमारे सायता करेगा और इतना कहकर यो चल गया बोलू ने अपनी दोस्त बिना के पास पोच कर उसे शारी बा फिर बिना ने कहा इसे पहले कि हम कोई फैसला करे अपने मित्रों मेगनाट मेधाप तो बिना ने भी कहा ठीक है इसे पहले हमारे और एक मित्र है अपना दोस्त है जो मेगनाट मेधाप जो है उसे भी थरा शला ले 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 लेंशे ठीक है कि वह बहुत ही अख्यलमध हैं वह बहुत ही धिमान है हाठी को मारने के लिए जरूर कोई असान तरिका बता देगा मेगनाट spend developed that should make episode 7 जरूर कोई असान तरिका हमें बता देगा depends what experience हाँ तो इधर क्या हुआ। इंब्सकेद II ॢ वibile श्रिक तो ब्लूर पता हैं मेधक बोला, मेरे दिमाग ने उसे मारने की एक बहुत आसान तर्कीब आई है, तो मेधक ने कहा, यानकि मेधक ने, मेधक ने कहा कि उसको मारने के लिए मेरे पास एक बहुत आसान तरीका, उपाय है मेरे पास, बिना बहन, तो क्या उपाय है, वो जब मेधक बताता है सब को, तो सबसे पहले क्या बतादा बीना बहन सबसे पहले दोपेर की समय तुम हाथी के पास जाकर मदूर स्वर में एक काम एक कान में गुंजन करना यानकि तुम दोपेर की समय जो हाथी आराम कर रही होगी तब तुम उसके कान में जाकर कुछ तुमारी आवाज करना तो मदूर्स आवाज उसे सुनकर वह आनार्श अपनी आखें बन कर लेगी तो हाटे क्या होगा उस आवाज को सुनकर वह अपनी आखें बन कर लेगा इतने मिधी आवाज उसी समय भलू अपनी तीखी चोट से उसकी दोनों आखे फोर देगा ठीक उसे जब वह आँख बन कर लेगा तो भलू जो है अपने चोट यानि को बीख जो चिरिया का बीख होता है उसका चोट बहुत तीखी यानि कि पॉइंटेट है तो वह क्या करेगा तो जाके हाथी का दोनों आखे फोर देगा तो हाथी क्या होगा हाथी अंधा होकर इद्यारुदर भागना सुझव होगा थोड़ी देर बाद जो भाक्ते भाक्ते क्या होगा हाटी थोड़ी देर बाद उसको प्यास लगेगी तब मैं खाई के पास जाकर अपने परिवार सही जोड़े से तर्टर की आवाज करने लगूँगा तब क्या करूँगा मैं अपने परिवार के साथ जाकर कोई खाई के खाई में खाई के सामने जाकर तर्टर की आवाज करूँगा क्योंकि मेधव तर्टर की आवाज करती है कहीं पानी होता है कहीं गड़ा होगा उस गड़ा में पानी होगा तब मेधव तर्टर की आवाज कर हाटि उसफी आवास की तरफ भू रहेगा दोरने के बाद क्या होगा सशीआस पर पानी है क्योंकि मैध़क बल रहा है तो वह उसी तरफ जाएगा तो किया होगा जैसा आपने कहा था बिना about अचा ही क्या इस तरफ छोटे-छोटे तब क्या हुआ हाथी वह आवाज की तरफ बढ़ते-बढ़ते खाई के पास आएगा और उसमें जा गिरेगा खाई में पड़ा-पड़ा ही वह मर जाएगा तो हाथी उसमें पानी है तो उस खाई में जाएगा तो खाई में नजिक में पहुंचते ही वह जब जिविशूर को नीचे करेगा तो वह उस खाई में गिल जाएगा और जिरते क्या होगा उठ नहीं पाएगा तो उठ नहीं पाएगा मिल धीरे धीरे वो दीन बित्ते जाएगा तो धीरे धीरे जाएगो वहीं पड़ा पड़ा मर जाएगा इस तरह क्या हुआ, सबको मेगनात की सला बहुत पसंद आई जैसा उसने कहा था बीना और भलूने वयिए हें किया, मेगनाथ ने जिस को जैसा बताया वयिए और पीर क्या हुआ इस तरह छोटे छोटे जिवह ने मिल कर आपनी ताकत से हाती जेसे बड़े जिवह को उना गिदाया और फिर से प्यार से रहने लगा और फिर क्या हुआ इसी तरह इतनी छोटे-छोटे जनवर ने इतना विशाल काई हाथी को भी मार दला वो कैसे दोस्ती के कारण बुद्धी के कारण जो है यह हाथी मरा गया तो इसी तरह यानकि हमें छोटे होने से भी डरना नहीं है शाहर से काम रेना है और दोस्ती जो है बहुती बहुत खुबी से निभाना चाहिए एक दोस्त दूस्त को जो है साहता करना ज़रूरी है तो इस कहानी पे हम लोग पता चला कि दोस्ती कितनी बड़ी चीज है और दोस्ती भी सच्चा दोस्ती होना ज़रूरी है तो ओके स्टूडेंट आज यह लेशन यहाहीं तोख होगा नेक्स्ट वेशन अंसर जो है बार में हो जाएगा ठीक है ओके बाए